अब कुछ चुनिंदा सेक्टर्स जहां पर आप थोड़ा सा आगाह या सचेत रहने की सलाह देना चाहेंगे। मेरे ख्याल से Real Estate Infra पर तो आपने भी थोड़ा सा जिक्र किया है, इसके अलावा और कौन-कौन से वो सेक्टर्स हैं जहां पे थोड़े से Red Flags हैं, आपको लगता है कि आने वाली तिमाहियों में थोड़ा सा सोच समझ कर चले?
देखिए, इस समय मुझे लगता है कि जो मिड कैप पावर कंपनीज हैं, जो मिड कैप पीएसयू बैंक्स हैं, मिड कैप के स्मॉल कैप पीएसयू बैंक्स हैं, मिड कैप कंस्ट्रक्शन कंपनीज हैं और मिड कैप पीएसयूज़ हैं जिनके अंदर बैलेंस शीट ख़राब है या फिर बिजनेस में इतना एडवांटेज नहीं है या फिर प्राइसिंग पावर नहीं है, they've only gone up because markets have gone up. अगर आप पावर कंपनियों में देखें तो कई पावर कंपनीज हैं जिनमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट नहीं है, फिर भी stocks are up hundred to two hundred percent this year. कुछ बहुत ऐसे मिड कैप, कुछ ऐसे बहुत पीएसयू बैंक्स हैं जिसके अंदर हम देख रहे हैं कि they are trading more than the free float now, और गवर्नमेंट होल्डिंग क्योंकि इनके अंदर ज़्यादा है तो इनके अंदर काफ़ी ज़्यादा आदान प्रदान हो रहा है, वह बिजनेसेस अभी भी ठीक नहीं हुआ है। कुछ ऐसी मिड कैप कंस्ट्रक्शन कंपनीज हैं जहाँ पे केवल ऑर्डर बुक बढ़ रही है मगर अर्निंग्स नहीं आ रही है। तो जहाँ पर भी इस समय एक राइजिंग टाइड फिनोमिनन हुआ है वहाँ पर मुझे लगता है कि थोड़ा सचेत रहना चाहिए। देखिए कविता जी, स्ट्रैटेजी इस मार्केट की सिंपल है। अगर आप दो तीन चार साल का व्यू रहते हैं तो मार्केट में कोई समस्या नहीं है। मार्केट में करेक्शन आएगा मगर वह शैलो करेक्शन रहेगा, क्योंकि मार्केट की Valuation इस समय ज़्यादा नहीं है, ग्लोबली इतना कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुझे नहीं लगता कि bear market is round the corner.
Okay.
फिर बात आती है इलेक्शंस की। अक्सर लोग बोलते हैं जी अगले साल इलेक्शन है, क्या होगा। एक मैं रिपोर्ट पढ़ रहा था, I think it is from one of the foreign brokerages, वो बता रहे हैं कि जो इलेक्शन से पहले historically market six months in the run up to the election normally goes up by about five to ten percent. तो प्री इलेक्शन रैली हिंदुस्तान में मेरे हिसाब से अभी आई नहीं है, वो आ सकती है मगर वो लार्ज कैप स्टॉक्स में आएगी, मिड कैप में नॉर्मली नहीं आती है। फिर आप देखिए आईपीओ मार्केट, इतना कोई बहुत बड़ा आईपीओ नहीं आ रहा है, इतना बहुत कैपिटल इस समय मार्केट से सकआउट नहीं हो रहा है जिसकी वजह से लिक्विडिटी का इशू हो जाए। तो जो मार्केट की जो नींव है वह मार्केट की नींव इस समय मजबूत है। अगर आप एक सौ मंजिल की इमारत बना रहे हैं तो सौ मंजिल की इमारत में ज़रूरी नहीं कि रोज़ एक फ्लोर चढ़े, रुक सकते हैं, थक सकते हैं, कभी छुट्टी पे जा सकते हैं, बारिश हो सकती है, अवेलेबिलिटी ऑफ रॉ मटेरियल नहीं हो सकता है, तो कई फैक्टर्स होते हैं। दिशा आपको पता है, आपकी नींव मजबूत है, मगर जो स्पीड थी बस स्पीड में हो सकता है कि थोड़ा धीमापन आ जाए, टायर्ड जिसे हम कहते हैं, हम जिसे कहते हैं सुस्त, सुस्त और रिवर्सल में डिफरेंस है।